नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बेहतर तैयारी के लिए सबसे महत्वपूर्ण होता है सेट प्रैक्टिस करना। इससे आपके सिलेबस के सभी चैप्टर का रिवीजन हो जाता है और बहुत सारे नए प्रश्न भी सीखते हैं। मैं साथ में आपको महत्वपूर्ण प्रश्न भी बताऊंगा जो परीक्षा में बार-बार पूछा जाता है। जीवन का एक लक्ष्य रखिए, दिन रात उसी लक्ष्य के बारे में सोचिए, सपने में भी वही लक्ष्य दिखाई देना चाहिए, धुन सवार हो जाना चाहिए, एक दिन निश्चित रूप से आप सफल हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, वर्तमान में किस नीति निर्देशक सिद्धांत को मूल अधिकारों पर प्राथमिकता प्राप्त है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, केवल अनुच्छेद उनचालीस के खो तथा उनचालीस के गो में उल्लेखित नीति निर्देशक सिद्धांतों को क्या है, मूल अधिकारों पर प्राथमिकता प्राप्त है। अब रही बात कि उनचालीस के खो में है क्या, तो अनुच्छेद उनचालीस के खो में है कि सार्वजनिक धन का स्वामित्व तथा नियंत्रण एवं नियंत्रण इस प्रकार करना ताकि सार्वजनिक हित का सर्वोत्तम साधन हो सके। और उन अनुच्छेद उनचालीस के गो में है धन का समान वितरण से संबंधित है। ठीक है दोस्तों, किसी भी कॉम्पिटेटिव की तै-, बेहतर तैयारी के लिए ना ये महत्वपूर्ण होता है कि आप जब भी पढ़ें तो आपके सामने जो भी क्वेश्चन आए उससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है सबको एक साथ रिवीजन करना चाहिए। अब राज्य के नीति निर्देशक तत्व आया, यहाँ से जो क्वेश्चन पूछा जाता है जैसे राज्य के नीति निर्देशक तत्व किस भाग में, तो भाग चार में है, ये ध्यान रखना है। अनुच्छेद कितना में, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत है। ठीक है, अब ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो है ये किस देश से लिया गया है, तो ये आयरलैंड से लिया गया है। ठीक है, और एक कथन है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा की जाएगी, यह कथन किसका है, तो यह है के टी शाह का है। ये ध्यान रखना, एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आत्मनिर्भर हस्तशिल्पकार योजना किस मंत्रालय के अंतर्गत प्रारंभ की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्रालय द्वारा ये प्रारंभ किया गया है। क्या है? आत्मनिर्भर हस्तशिल्पकार योजना। ठीक है, अब ये पूर्वोत्तर क्षेत्र में कौन सा राज्य आता है मालूम है? तो इसमें आठ राज्य आता है। ठीक है, कौन कौन सा है? तो इसमें है असम, मिजोरम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा। ठीक है, और है एक सिक्किम, ये ध्यान रखना है। ठीक है, अब इसमें क्या है ना, एक क्वेश्चन आता है कि आपको ऑप्शन में दे देगा और पूछेगा कि इसमें से कौन सा सेवन सिस्टर राज्य नहीं, यानी कि सात बहनें राज्य नहीं है। तो आपको ध्यान रखना सात बहनें राज्य है असम, मिजोरम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, चार हो गया, असम, मिजोरम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश और फिर है मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा, ये सात सिस्टर स्टेट है। ठीक है, सात बहनें राज्य है। और इसमें सात बहनें राज्य में एक सिक्किम को अगर जोड़ देते हैं तो वो पूरा पूर्वोत्तर राज्य, पूर्वोत्तर क्षेत्र का राज्य हो जाता है। तो ये ध्यान रखना आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पंचायतों की वित्तीय स्थिति का पुनर्वलोकन के लिए राज्य वित्त आयोग का गठन करता है? तो राज्य वित्त आयोग का गठन करता है संबंधित राज्य का राज्यपाल। और केंद्र वित्त आयोग का गठन कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। कितने वर्षों के लिए करता है? पाँच वर्षों के लिए ये करता है, ठीक है। राज्य वित्त आयोग किस अनुच्छेद में मालूम? तो अनुच्छेद 243 के आई में है, ठीक है, राज्य वित्त आयोग। और केंद्र वित्त आयोग का गठन किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 280 में है। तो ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान के निम्नलिखित संशोधनों में से किसके द्वारा भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं? यानी कि मूल कर्तव्य को किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत मूल कर्तव्य को 1976 में जोड़ा गया है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि मौलिक कर्तव्य को किस समिति के सिफारिश पर जोड़ा गया है? तो स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर जोड़ा गया है। अच्छा, मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी वर्तमान में? तो वो है ग्यारह। मौलिक कर्तव्य किस देश से लिया गया? तो रूस से लिया गया, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस संविधान संशोधन के तहत प्रस्तावना में तीन नए शब्द समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता को जोड़ा गया है? तो वो भी बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में ही जोड़ा गया है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूक्रेन और रूस युद्ध के कारण भारत सरकार ने यूक्रेन से भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए कौन सा अभियान चलाया था? तो ये चलाया था ऑपरेशन गंगा। इसका करेक्ट आंसर है option number A, operation Ganga अभियान चलाया गया है। तो कुछ ऑपरेशन को आपको याद रखना है, ठीक है, क्योंकि ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे ऑपरेशन कावेरी, ये किससे संबंधित है? तो सूडान में फंसे गृह युद्ध के कारण भारतीयों की मदद हेतु ऑपरेशन कावेरी चलाया गया था। और ऑपरेशन दोस्त क्या है? ऑपरेशन दोस्त है तुर्की सीरिया में जो भूकंप में, तुर्की सीरिया भूकंप में राहत और बचाव कार्य हेतु एनडीआरएफ टीम और वायुसेना द्वारा चलाया गया ऑपरेशन है ऑपरेशन दोस्त, ये ध्यान रखना है। और करंट अफेयर की दृष्टि से अभी याद रखना है, रूस और यूक्रेन में युद्ध चल रहा है तो आपको ध्यान रखना है। यूक्रेन की राजधानी क्या है? कीव है। यूक्रेन की राजधानी है कीव। और यूक्रेन की राष्ट्रपति कौन है? तो वो है वोलोदिमीर जेलेंस्की, है ना, जेलेंस्की याद रखना है। और रूस के राष्ट्र जो राजधानी कहाँ है? तो रूस की राजधानी है मास्को और इनका राष्ट्रपति है व्लादिमीर पुतिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वार्सा किस देश की राजधानी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये पोलैंड की राजधानी है। तो राजधानी, मुद्रा और भाषा देश की, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको राजधानी वाला याद रखना ध्यान, ध्यान से ना। तो जैसे कि यहाँ पोलैंड की राजधानी हो गई वार्सा। फिलीपींस की राजधानी कहाँ है? तो फिलीपींस की राजधानी मनीला। और डेनमार्क की राजधानी है कोपेनहेगन। और नीदरलैंड की राजधानी कहाँ है? एम्स्टर्डम है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश की समाचार एजेंसी क्योडो है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये जापान की समाचार एजेंसी का नाम है क्योडो, ठीक है। और इटली की समाचार एजेंसी का नाम क्या है? अंसा। और फ्रांस का समाचार एजेंसी ए एफ पी। और मिस्र का है मेना, है ना, मिस्र का जो समाचार एजेंसी का नाम है मैना, मैना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संसार में ताज़े पानी की सबसे बड़ी झील है, तो इसका करेक्ट आंसर है लेक सुपीरियर झील। ये ताज़े पानी की झील या तो मीठे पानी की झील पूछे तो ये है सुपीरियर झील, ठीक है। अब झील से जो कई इंपॉर्टेंट एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है तो यहाँ ध्यान रखेंगे, ठीक है। जैसे विश्व की सबसे गहरी मीठा झील कौन सा है? तो बैकाल झील है। देखिए गहरी पूछेगा तो वो है बैकाल झील, अगर सिंपल में पूछा कि सबसे बड़ी है तो वो है सुपीरियर झील। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि विश्व की सबसे बड़ी झील, यानी कि सबसे बड़ी झील, ये कोई मीठा या तीता नहीं, ठीक है, या तो कोई गहरा नहीं या तो कुछ भी नहीं, मतलब विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सा, यानी आयतन की दृष्टि से सबसे बड़ी झील है कैस्पियन सागर। याद रखना है कैस्पियन सागर से क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लिया जाता है कि इनमें से कौन सा झील नहीं है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कैस्पियन सागर में नाम में सागर लगा है लेकिन यह एक झील है और विश्व की सबसे बड़ी झील है कैस्पियन सागर। अच्छा, विश्व की सबसे बड़ी नमकीन झील कौन सा है? तो वो है वान झील। और विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित झील कौन सा है? तो वो है टीटीकाका झील। इसे याद कैसे रखना है? जैसे देखिए सबसे ऊंचाई पर यानी कि टीटीकाका झील, एक टी है और इसके ऊपर भी एक टी है, है ना, टी टी यानी ऊंचाई हो गया है ना, कितना ऊंचा हो गया, तो सबसे ऊंचाई पर स्थित झील है टीटीकाका झील। तो ये याद रखना है आपको, ठीक है। अब भारत में झील के बारे में जो क्वेश्चन पूछा जाता है उसको देखेंगे। जैसे भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सा है? तो बुल्लर झील है जम्मू कश्मीर में। भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सा है? तो चिल्का झील है उड़ीसा में है। और भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सा है? तो वो है चिल्का झील उड़ीसा हो गया। और भारत की सबसे बड़ी नमकीन झील कौन सा है? तो वो है सांभर झील राजस्थान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व की सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? तो वो है हमिंग बर्ड। इसका करेक्ट आंसर हो गया option number C humming bird है, जो कि विश्व का सबसे छोटा पक्षी है। अच्छा, विश्व का सबसे बड़ा जो है जीवित पक्षी कौन सा है? तो वो है शुतुरमुर्ग। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला पक्षी कौन सा है? तो वो है शुतुरमुर्ग ही है, ठीक है। और एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि कीवी है ना किस देश की राष्ट्रीय पक्षी है? तो वो है न्यूजीलैंड का है, ये ध्यान रखना है। अच्छा, बिहार का राजकीय पक्षी कौन सा है? तो वो है गोरैया। भारत का राज जो राष्ट्रीय पक्षी है वो है मोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाले कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर है अरब। ये अरब शासक जो था मोहम्मद बिन कासिम ने ना सिंध के शासक दाहिर पर आक्रमण किया था 712 ईस्वी में। तो सबसे पहली बार जो आक्रमण करने वाला भारत पर कौन था? तो अरब शासक था मोहम्मद बिन कासिम था। अच्छा, एक क्वेश्चन आता है कि मोहम्मद गजनबी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? तो वो 17 बार आक्रमण किया था मोहम्मद गजनबी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुस्लिम लीग का गठन कब हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है 1906 ईस्वी में हुआ था। कहाँ हुआ था? तो ये ढाका में हुआ था, बांग्लादेश की राजधानी ढाका में हुआ था। मुस्लिम लीग के संस्थापक कौन है? तो आगा खां और सलीमुल्लाह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है 12, रिएक्टर स्केल का प्रयोग किसके मापन में किया जाता है? तो ये भूकंप की तीव्रता मापने में किया जाता है। और इसी तरह एक और सिस्मोग्राफ, तो उसको भी ध्यान रखना है, वो भी भूकंप का भूकंप भूकंप मापने वाला एक यंत्र है, सिस्मोग्राफ है, ये ध्यान रखना है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है समुद्र की गहराई किससे मापा जाता है? तो समुद्र की गहराई को फेदोमीटर से मापा जाता है। वायुयान की ऊंचाई किससे मापा जाता है? तो अल्टीमीटर से मापा जाता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानीपत की तीसरी लड़ाई किस वर्ष हुई थी? तो पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था 1761 में। अब यहाँ के पानीपत का जो इम्पोर्टेंट युद्ध है, इसलिए ये तीनों युद्ध से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि कब हुआ और किसके किसके बीच हुआ। तो आपको तीनों युद्ध को एक साथ यहाँ पर देखना है। पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था 1526 में, ठीक है, 1526 में हुआ था पानीपत का प्रथम युद्ध। किसके किसके बीच हुआ था? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था 1556 में अकबर और हेमू के बीच हुआ था। आपको ध्यान रखना है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि पानीपत का दूसरे युद्ध में अकबर ने किसको हराया था? तो हेमू को हराया था, ठीक है, ये ध्यान रखना है। पानीपत का तीसरा युद्ध जो है वो हुआ था 1761 में, किसके बीच हुआ था? अहमद शाह अब्दाली और मराठा के बीच हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2023 में जारी जल शक्ति मंत्रालय द्वारा भारत में जल स्रोतों की गणना की रिपोर्ट में सर्वाधिक जल स्रोतों की मात्रा में किसमें बताया गया है? फिर से समझिए, अप्रैल 2023 में जारी जल शक्ति मंत्रालय द्वारा भारत में जल स्रोतों की गणना की रिपोर्ट में सर्वाधिक जल स्रोतों की मात्रा यानी किसमें है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये तालाब में। सर्वाधिक जल स्रोत जो है वो तालाब में है भारत में, ऐसा रिपोर्ट में बताया गया 2023 में, ठीक है, ये ध्यान रखना। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा झील कहाँ है? तो वो है तमिलनाडु में, ठीक है। सबसे ज़्यादा तालाब और जलाशय कहाँ है? वो है पश्चिम बंगाल में। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि सर्वाधिक नलकूप यानी कि ट्यूबवेल से जो सिंचाई होती है वो किस राज्य में होता है? तो सबसे ज़्यादा होता है उत्तर प्रदेश में। सबसे ज़्यादा नहर से सिंचाई भी कहाँ होता है? तो यूपी में ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि संविधान संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई है। कई, ये कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना है कि किस संविधान संशोधन के तहत मतदान की आयु जो है 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किया गया, तो इकसठवां संविधान संशोधन के तहत उन्नीस सौ नवासी में किया गया था, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 25 जनवरी को, ठीक है। जैसे कि चुनाव आयोग का स्थापना कब हुआ था? तो 25 जनवरी 1950 को हुआ था, तो इसी 25 जनवरी से ना राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाने लगा, ये ध्यान रखना है। यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और पूछा जाता है कि भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो सुकुमार सेन थे। और करंट अफेयर में याद रखना है, भारत के वर्तमान में जो मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? वो राजीव कुमार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ग्रह पृथ्वी से निकटतम दूरी पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये शुक्र ग्रह जो है पृथ्वी से निकटतम दूरी पर स्थित है, ठीक है। अब यहाँ से जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है, एक चीज़ बताते हैं जिससे कि कोई भी कई क्वेश्चन है ना आपका यहाँ से बन जाएगा। जैसे सूर्य से दूरी के क्रम में जो ग्रह है उसको देखेंगे, ठीक है, ये सूर्य हो गया, इससे दूरी के क्रम में बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ये आठ ग्रह है, ठीक है। अब अगर पूछा कि सूर्य से सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है, तो वो है बुध, यहाँ से आंसर हो जाएगा। और सूर्य से सबसे दूर वाला ग्रह कौन सा है, तो वो है वरुण। इसे याद रख लेना है, ऐसे चार चार करके याद रख लेना है, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, इधर बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। अब एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्षुद्र ग्रह किन दो ग्रहों के बीच में, तो आपको ध्यान रखना है क्षुद्र ग्रह यहाँ है, है ना, मंगल और बृहस्पति के बीच है क्षुद्र ग्रह। अब एक क्वेश्चन आता है कि इनमें से ऑप्शन दे देगा चार, इनमें पूछेगा इनमें से कौन सा आंतरिक ग्रह नहीं है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि जो क्षुद्र ग्रह के ना बाएं साइड जो है वो आंतरिक ग्रह कहलाता है, और क्षुद्र ग्रह के जो दाहिने साइड है ये बाह्य ग्रह कहलाता है, ठीक है। तो क्षुद्र ग्रह में ये क्षुद्र ग्रह से जो बाएं साइड है ये आंतरिक ग्रह में कौन कौन आ गया, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। अब बाह्य ग्रह में हो गया बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। तो ऐसे आपको याद रखना है। सबसे बड़ा ग्रह इसमें कौन सा है, तो बृहस्पति ग्रह, सबसे छोटा बुध ग्रह। सबसे ज़्यादा उपग्रह अभी किस ग्रह के पास है, तो सबसे ज़्यादा उपग्रह है ना शनि ग्रह के पास है, 145 उपग्रह हो गया, ठीक है। अब बृहस्पति के पास है पंचानवे उपग्रह, ठीक है। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि सांझ का तारा किसे कहा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है सांझ का तारा, भोर का तारा, सबसे गर्म ग्रह, सबसे चमकीला ग्रह, ये सब है शुक्र ग्रह को कहा जाता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना में गुरु गोविंद सिंह का जन्म किस वर्ष में हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सोलह सौ छियासठ में हुआ था गुरु गोविंद सिंह का जन्म। अब गुरु गोविंद सिंह से दो क्वेश्चन और पूछा जाता है, ठीक है। पहला तो हो गया गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ, तो ये पटना साहिब में हुआ था, ये ध्यान रखना है। कब हुआ, तो वन ट्रिपल सिक्स है ना, सोलह सौ छियासठ में हुआ था। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि गुरु गोविंद सिंह की शिक्षा कहाँ से प्राप्त हुई और फारसी कहाँ से सीखी उसने, तो ये आनंदपुर साहिब से उनकी शिक्षा हुई थी वहाँ, और फारसी वहीं से सीखा था आनंदपुर साहिब से, ठीक है। अब यहाँ एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि सिख धर्म के संस्थापक कौन है, तो वो गुरु नानक देव। गुरु नानक देव का जन्म कहाँ हुआ, तो तलवंडी में हुआ था, अभी वो ननकाना साहिब के नाम से जाना जाता है, पाकिस्तान में है, ठीक है। गुरु नानक, गुरु नानक देव का जन्म कब हुआ था, चौदह सौ उनहत्तर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी यानी कांग्रेस समाजवादी पार्टी का गठन कब हुआ था, उन्नीस सौ चौंतीस में हुआ था। एक क्वेश्चन बीपीएससी सी, ये Bihar SSC सीजीएल में पूछा गया था कि कांग्रेस सोशलिस्ट समाजवादी पार्टी का अध्यक्ष कौन है, तो कई लो, कई लोगों ने आंसर टिक किए कर दिए थे जयप्रकाश नारायण, ठीक है, लेकिन वो गलत हो गया था। इसको ध्यान रखना है कि कांग्रेस समाजवादी पार्टी का अध्यक्ष जो बना था वो आचार्य नरेंद्र देव थे, ठीक है, और महासचिव थे ये जयप्रकाश नारायण, ये ध्यान रखना है। महासचिव है जयप्रकाश नारायण, लेकिन अध्यक्ष थे आचार्य नरेंद्र देव, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। अच्छा, ये क्वेश्चन आता है कि लोकमान्य किसे कहा जाता है, तो आपको ध्यान रखना लोकमान्य ने बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है और लोकनायक कहा जाता है जयप्रकाश नारायण को, ठीक है। तो ये दोनों में कन्फ्यूजन वाला है, इसलिए एक साथ यहाँ ध्यान रखेंगे। तो इसको याद कैसे रखना है, देखिए लोकमान्य कहेंगे ना तो किसी को अगर मान सम्मान करते हैं तो तिलक लगा कर करते हैं, तो लोकमान्य आ जाएगा बाल गंगाधर तिलक को, और लोकनायक है जयप्रकाश नारायण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के पटना में 16 अप्रैल 1930 के नमक सत्याग्रह का नेतृत्व निम्नलिखित में से किस नेता ने किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है अंबिका कांत सिंह ने किया था नमक सत्याग्रह का नेतृत्व पटना में, ठीक है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि चंपारण में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो विपिन बिहारी शर्मा ने किया था। ये ध्यान रखना, चंपारण में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व विपिन बिहारी शर्मा ने किया था। अच्छा, 1930 की बात आई, नमक सत्याग्रह होता 1930 में और कौन सा एक इंपॉर्टेंट घटना हुआ था? तो प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? 1930 में ही हुआ था। दूसरा 1931 में, तीसरा 1932 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार राज्य का नाम निम्नलिखित में से किसके कारण बिहार पड़ा? तो इसका करेक्ट आंसर है बौद्ध बिहार के कारण इसका नाम बिहार पड़ा था, ठीक है। बिहार की स्थापना कब हुआ था? बिहार राज्य का गठन कब हुआ था? तो 22 मार्च 1912 को हुआ था, ठीक है, 22 मार्च 1912 को हुआ था।
तो यहाँ से एक क्वेश्चन बन जाता है कि जो बिहार दिवस कब मनाया जाता है, तो 22 मार्च को ही बिहार दिवस मनाया जाता है। अब 22 मार्च से जब भी क्वेश्चन आए ना तो आपको 22 तारीख से जो चार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको दिमाग में तुरंत रिवीजन हो जाना चाहिए, ठीक है। एग्जाम में, एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे 22 मार्च को क्या है, बिहार दिवस हो गया। 22 मार्च को और कौन सा दिवस मनाया जाता है, विश्व जल दिवस मनाया जाता है। 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस, 22 मई को विश्व जैव विविधता दिवस। तो यानी कि देखिए लगातार हो गया ना, मार्च अप्रैल मई, मार्च में जल दिवस, अप्रैल में पृथ्वी दिवस और 22 मई को विश्व जैव विविधता दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश का उदय कब हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है 1971 में हुआ था। एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा जाता है कि बांग्लादेश को एक आज़ाद देश के रूप में मान्यता देने वाला पहला देश कौन सा है, तो वो है भारत, ठीक है। उसके बाद भूटान दिया था, याद रखना है आपको, ठीक है। बांग्लादेश की राजधानी क्या है? ढाका। बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? टका। बांग्लादेश के वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? शेख हसीना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर क्या होगा? विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र ये स्थित है तिरुअनंतपुरम में। केरल की राजधानी है तिरुअनंतपुरम। अब देखिए इस टाइप के क्वेश्चन पूछा जाता है तो इंपॉर्टेंट है, सबको यहाँ देखेंगे। रेलवे एनटीपीसी में एक बार क्वेश्चन ये पूछा गया था कि अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र या तो अंतरिक्ष उपयोग केंद्र ये कहाँ है? तो ये अहमदाबाद में, ध्यान रखना है। कई लोग नहीं जानते तो बंगलुरु टिक कर देते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है अंतरिक्ष जो है ना उपयोग केंद्र ये है अहमदाबाद में। इसरो उपयोग केंद्र है बंगलुरु में। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो ये है मुंबई में। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ है? यह है श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिनाक है, तो पिनाक क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है पिनाक, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि सागरिका क्या है? तो ये समुद्र से छोड़े जाने वाली एक क्रूज मिसाइल है सागरिका। और तेजस क्या है? तो पहला स्वदेशी हल्का लड़ाकू विमान है तेजस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फोर, ज्ञानपीठ पुरस्कार निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में विशिष्ट योगदान के लिए दिया जाता है? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिलता है साहित्य के क्षेत्र में, ठीक है। अब यहाँ से कुछ क्वेश्चन पूछा जाता है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार की शुरुआत कब हुआ था? 1965 में हुआ था। ज्ञानपीठ पुरस्कार में कितनी राशि दी जाती है? 11 लाख रुपए दिया जाता है। ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो जी शंकर कुरूप थे। और करंट अफेयर में याद रखना आपको 2022 का जो है ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है, जो कि 2023 में मिला है, वो किसे मिला है? दामोदर मौजो को मिला है, दामोदर मौजो को, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन यहाँ और याद रखेंगे, जैसे ऑस्कर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है। मान बुकर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो पत्रकारिता के क्षेत्र में जाता है। देखिए अब यहाँ कंफ्यूजन वाला एक क्वेश्चन इसी तरह है, एक हो गया तो पुलित्जर, ठीक है। देखिए एक है पुलित्जर, पुलित्जर पुरस्कार और एक है प्रित्जकर, प्रित्जकर, ये प्रित्जकर पुरस्कार भी अगर ऑप्शन में दे दिया क्वेश्चन में, अगर जो अगर नहीं पढ़े आप, ध्यान नहीं है आपको, ध्यान से अगर पढ़ते हैं तो प्रित्जकर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो आप वहाँ भी पत्रकारिता आंसर टिक करके आ जाएंगे। तो इसलिए ऐसी गलती नहीं करना, यहाँ ध्यान रखना है। पुलित्जर पुरस्कार जो है ये पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है और ये प्रित्जकर जो है ये वास्तुकला के क्षेत्र में दिया जाता है, यानी आर्क आर्किटेक्चर के क्षेत्र में दिया जाता है, वास्तुकला के क्षेत्र में प्रित्जकर पुरस्कार दिया जाता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहली बोलती फिल्म थी, तो ये है आलम आरा। अब पहला मुख्य फिल्म कौन सा है, तो वह है राजा हरिश्चंद्र। अब देखिए ये दोनों में कंफ्यूजन ना हो तो याद कैसे रखना है, देखिए बोलती आलम, देखिए लो आ रहा नहीं यहाँ वॉइस, तो यहाँ आलम, बोलती फिल्म आलम आरा, पहली बोलती आलम, बोलती आलम आरा। और पहला मुख्य फिल्म कौन सा है, राजा हरिश्चंद्र है, ठीक है। और भारत में पहला हिंदी का जो पहला फिल्म है वो भी कौन सा है, राजा हरिश्चंद्र ही है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारतीय फिल्म का जनक कौन सा है, कौन है, तो वह है दादा साहेब फाल्के। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत कब हुआ, तो ये उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से नृत्य का शास्त्रीय रूप कौन सा है, तो इसका करेक्ट आंसर है मणिपुरी जो है ये शास्त्रीय नृत्य है, ठीक है। अब शास्त्रीय नृत्य आपसे पूछ लिया जाए तो अभी यहाँ अब मणिपुरी है, कभी दूसरा ऑप्शन में दे दे तो आपको याद रख लेना है पूरे के शास्त्रीय नृत्य कौन कौन सा है। तो भारत में अभी कुल कितने, आठ शास्त्रीय नृत्य, कौन कौन सा है, कथक, भरतनाट्यम, कथकली, मणिपुरी, ओडिसी, कुचिपुड़ी, सतरिया और मोहिनीअट्टम, ये शास्त्रीय नृत्य है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ की स्थापना किस सम्मेलन से हुई थी, तो ये हुआ था ब्रेटन वुड्स सम्मेलन से हुआ था। आपको याद रखना है एक और चीज़ कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और वर्ल्ड बैंक, विश्व बैंक जो है वो दोनों की स्थापना है ना, ये ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के से हुआ था, ये ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि विश्व बैंक की स्थापना भी हुआ था और विश्व बैंक और आईएमएफ ये दोनों का मुख्यालय कहाँ है, वाशिंगटन डीसी में, और ये दोनों की स्थापना कब हुआ था, उन्नीस सौ चौवालीस में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2022 का चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार किसे सम्मानित किया गया था, इसका करेक्ट आंसर है ये स्वाते पाबो को मिला था चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार 2022 का। अब 2023 का नोबेल पुरस्कार किसको मिला है चिकित्सा के क्षेत्र में, तो ये आपको ध्यान रखना है। 2023 का जो है ना चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार मिला है केटालिन कारिको और ड्रू बीसमैन, ये दो लोगों को मिला है, केटालिन कारिको और ड्रू बीसमैन, ठीक है। अब देखिए 2023 में जो है ना नोबेल पुरस्कार किसको मिला है, किस क्षेत्र में, आपने याद किया होगा, कहीं ना कहीं आप देखे भी होंगे, तो आपको यहाँ एक बार क्विक रिवीजन करवा देते हैं। 2023 में नोबेल पुरस्कार किसको किसको मिला है, ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो पहले आप समझिए नोबेल पुरस्कार है ना, ये कब दिया जाता है, इसकी शुरुआत कब हुई थी? नोबेल पुरस्कार की शुरुआत 1901 में हुआ था, ये दिया जाता है 10 दिसंबर को, ठीक है। अब 10 दिसंबर से ही एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर को मनाया जाता है। नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? छः क्षेत्रों में दिया जाता है। कौन कौन सा क्षेत्र है वो? वो है फिजिक्स, केमिस्ट्री और मेडिसिन, ये तीन हुआ, एक अर्थशास्त्र, ये चार सब्जेक्ट हो गया, ऐसे याद रख लेना है। भौतिकी, रसायन, चिकित्सा और अर्थशास्त्र, ये चार हो गया, और दो है शांति और साहित्य, ये छह क्षेत्रों में दिया जाता है, ठीक है। अच्छा, शांति का नोबेल पुरस्कार है ना, कहाँ दिया जाता है? तो नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में दिया जाता है। अब बाकी श्रेणी का जो नोबेल पुरस्कार है वो स्वीडन के स्टॉकहोम में दिया जाता है। सबसे कम उम्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करता कौन है? तो मलाला यूसुफ यूसुफ जई है, ये पाकिस्तान की है, ठीक है। अब 2023 में जो नोबेल पुरस्कार मिला है उसको भी रिवीजन करते हैं। देखिए फिजिक्स में किसको मिला है? तो ये मिला है पियो एगिस्टिनो को, पियरे एगिस्टिनी, ये ध्यान रखना है। फिजिक्स में तीन लोगों को मिला है, एक है पियरे एगोस्टिनी, दूसरा है फेरेंक क्राउज और एक है एल ह्यूलियर, तीन लोगों को मिला है। फिर से समझिए, पियो एगोस्टिनी, फेरेंक क्राउज और ह्यूलियर, ठीक है। और रसायन के क्षेत्र में भी तीन लोगों को मिला है, कौन कौन सा है? मोंगोजी बोबेंडी, मोंगोजी बेबोंडी, और दूसरा है लुइस ब्रूस, और तीसरा है एलेक्सी एकिमोव। अब इसमें देखिए ये तीनों नामों में ना बो का साउंड साउंड आ रहा है, ठीक है ना। रसायन के क्षेत्र में जैसे बोबेंडी, लुइस ब्रूस और एलेक्सी एकिमोव, ये रसायन के क्षेत्र में मिला है। चिकित्सा के क्षेत्र में दो लोगों को मिला है, केटालिन कारिको और बिस्मैन। शांति के क्षेत्र में एक को मिला है, किसको? नरगिस मोहम्मदी को। इसे याद कैसे रखना है? जैसे शांत नाग को शांत रहने दो, यानी नाग से हो गया नरगिस और शांति के क्षेत्र में इसको मिला है, तो नाग को शांत रहने दो, यानी कि शांति के क्षेत्र में नरगिस मोहम्मदी को मिला है। साहित्य के क्षेत्र में किसको मिला है? तो जॉन फोसे को मिला है। इसे याद कैसे रखना है? साहित्य के क्षेत्र में जैसे साहित्य इतना अच्छा वो लिखा कि उसमें लोग पढ़ते पढ़ने ऐसे पढ़ने में इतना अच्छा लगा कि वो उसमें फंस गया, ठीक है। वो साहित्य इतना अच्छा लिखा कि उसमें पढ़ते पढ़ते उसमें फंस गया, यानी साहित्य के क्षेत्र में मिला है जॉन फोसे को। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार 2023 में किसे मिला? तो क्लाउडिया गोल्डिन को मिला है। तो इसे याद कैसे रखना है? जैसे गोल्डिन को गोल्ड से रिलेट करिए, यानी आपके पास अगर अधिक गोल्ड है तो आप क्या, आपका अर्थव्यवस्था क्या है, स्ट्रोंग है, यानी कि अर्थशास्त्र में गोल्डिन को मिला है नोबेल पुरस्कार। ये ध्यान रखना है, ऐसे याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ललित कला अकादमी की शुरुआत, ये स्थापना किस वर्ष में हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। उन्नीस सौ चौवन में और क्या होता, भारत रत्न की शुरुआत भी उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, ठीक है। अच्छा, भारत रत्न पाने वाले दो गैर भारतीय कौन कौन से मालूम? सबसे पहले विदेशी जिसे भारत रत्न मिला वो है खान अब्दुल गफ्फार खान, और दूसरा है नेल्सन मंडेला। देश का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है? तो वह है परमवीर चक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद में से किसके अंतर्गत विधान परिषद की स्थापना या समाप्ति की व्यवस्था की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर है अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में विधानसभा की विधान परिषद की विधान परिषद की स्थापना या उसका समाप्ति के बारे में दिया हुआ है, ठीक है। अब विधान परिषद के जो सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो छः वर्ष होता है, ठीक है। विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो तीस वर्ष होना चाहिए। और एक चीज़ ध्यान रखना है कि राज्यसभा की तरह है ना, विधान परिषद भी एक अस्थायी सदन है जो कभी भंग नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तानसेन किस मुगल सम्राट के दरबार के संगीतज्ञ थे? तो इसका करेक्ट आंसर है अकबर के दरबार में रहता था तानसेन, ठीक है। अब अकबर के जो दरबार में ना नवरत्न था उसी में शामिल संग, ये संगीतज्ञ थे तानसेन, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि नवरत्न किसके दरबार में रहता था? तो नवरत्न अकबर और चंद्रगुप्त द्वितीय ये दोनों के दरबार में रहता था, ठीक है। अष्ट दिग्गज किसके दरबार में रहता था? तो ये कृष्ण देव राय के दरबार में रहता था। एक है अष्ट प्रधान, ये किसके दरबार में रहता था? तो शिवाजी के दरबार में रहता था। तो आपको कन्फ्यूजन ना हो अष्ट दिग्गज और अष्ट प्रधान में, तो इसे याद ऐसे रख लीजिए, अष्ट दिग्गज देवराय, दिग्गज देवराय, तो अष्ट दिग्गज जो रहता था कृष्ण देवराय के दरबार में, और अष्ट प्रधान है वो शिवाजी के दरबार में रहता था। एक क्वेश्चन तानसेन से ये पूछा जाता है कि तानसेन सम्मान किस राज्य सरकार द्वारा दिया जाता है? तो आपको याद रख लेना है कि तानसेन सम्मान और कालिदास सम्मान ये दोनों मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में उग्र राष्ट्रवाद के उदय का श्रेय किसे दिया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है बाल गंगाधर तिलक को दिया जाता है। एक क्वेश्चन डायरेक्ट ऐसे पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से कौन गरम दल के नेता हैं या तो गरम दल के नेता नहीं है। तो आपको याद रखना है गरम दल के नेता कौन कौन से हैं, तो वो है लाला लाजपत राय और बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल, ये प्रमुख नेता है जो गरम दल के हैं, ठीक है। लाला लाजपत राय और बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल, इसे याद कैसे रखना है? लाल बाल पाल, ठीक है। लाल से हो गया लाला लाजपत राय, बाल से बाल गंगाधर तिलक, पाल से बिपिन चंद्र पाल, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ पूछा जाता है ये कि नरम दल और गरम दल विवाद के कारण कांग्रेस का विभाजन कब हुआ था? तो उन्नीस को उन्नीस सौ सात में सूरत अधिवेशन में हुआ था कांग्रेस का विभाजन, ठीक है। और ये पुनः फिर दोनों कब मिले थे, यानी कि फिर इनका समझौता कब हुआ था? तो ये हुआ था पुनः समझौता, पुनः इसका समझौता हुआ था 1916 के लखनऊ अधिवेशन में। इसका जो समझौता हुआ था लखनऊ समझौता के नाम से जाना जाता है। कांग्रेस का पुनर्मिलन हुआ था 1916 के लखनऊ अधिवेशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसार केंद्रीय मंत्री किसकी इच्छा रहने तक पद संभाले संभालेंगे? तो इसका करेक्ट आंसर है ये भारत के राष्ट्रपति की इच्छा अनुसार ये पद पर रहते हैं, ठीक है। देखिए अनुच्छेद 75 के दो में कहा गया है कि मंत्रीगण जो है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहेंगे। अच्छा, राष्ट्रपति का पद किस अनुच्छेद में? तो अनुच्छेद बावन में है।
ठीक है। और संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित है, ये किस अनुच्छेद में है? तो ये अनुच्छेद तिरपन में है। राष्ट्रपति का निर्वाचन किस अनुच्छेद में है? तो ये है अनुच्छेद चौवन में, निर्वाचन चौवन, राष्ट्रपति का निर्वाचन है अनुच्छेद चौवन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा और सोन नदी प्राचीन भारत में महाजन पद डैश से होकर बहती है। तो इसका आंसर क्या होगा? ये कहाँ से होकर बहती है? गंगा और सोन नदी ये जो बहती है ना, ये मगध से होकर बहती है, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? तो वो राजगृह थी, बाद में फिर ये पाटलिपुत्र मगध की राजधानी बनी थी। अच्छा, कौशल महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो श्रावस्ती थी। कौशल महाजनपद की राजधानी श्रावस्ती थी। और कंबोज महाजनपद की राजधानी हाटक थी, है ना, हाटक। अच्छा, भारत की राष्ट्रीय नदी कौन सा है? तो वो है गंगा। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सा है? तो वो भी है गंगा। गंगा नदी की लंबाई कितना है? पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर, ठीक है, पच्चीस सौ पच्चीस, इसे याद रखना है, पच्चीस पच्चीस, ठीक है। अच्छा, सोन नदी कहाँ से निकलती है? तो आपको याद रखना है सोन नदी और नर्मदा नदी, ये दोनों निकलती है अमरकंटक से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डूरंड लाइन किन दे, दो देशों के बीच है? तो डूरंड लाइन है ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच। इसका आंसर डी हो जाता है। अब यह क्या इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको याद रखना है भारत और चाइना के बीच कौन सा रेखा है? तो वह मैकमोहन रेखा, ठीक है। और भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सा है? तो रेड क्लिफ रेखा है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है यहाँ पे कि कौन सा राज्य बांग्लादेश से तीन तरफ से घिरा हुआ है? तो वह है त्रिपुरा, तीन तरफ से यानी त्रिपुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसी स्थिति जिसमें स्फीति के साथ बेरोजगारी में वृद्धि हो रही हो वो कहलाती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ये गतिहीन स्फीति कहलाता है, ठीक है, गतिहीन स्फीति कहलाता है। अच्छा, अर्थशास्त्र का जनक कौन है? तो एडम स्मिथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन, मुगल बादशाह बाबर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ये आगरा में इनका मृत्यु हुआ था, ठीक है। अब यहाँ बाबर जो है, बाबर से क्वेश्चन पूछा गया है, तो बाबर किस वंश का शासक था? तो ये है मुगल वंश का शासक है, ठीक है। मुगल वंश का संस्थापक कौन है? तो वो है बाबर। बाबर का जन्म कब हुआ था? तो चौदह फरवरी चौदह सौ तिरासी में हुआ था, उज्बेकिस्तान में हुआ था, ये ध्यान रखना है। बाबर का मकबरा कहाँ है? काबुल में है। इसे याद कैसे रखना है? बाबर को जीत कबूल थी, यानी कि बाबर का मकबरा काबुल में है, ठीक है। मुगल काल की भाषा क्या है? ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो फारसी है। इसे याद कैसे रखेंगे? जैसे दोस्त लोग को मजाक में बोलते हैं ना, मुँह फाड़ देंगे, यानी मुगल काल की फारसी। और गुप्त की भाषा क्या है? संस्कृत, गुप्त संस्कृत, गुप्त संस्कृत, ये दोनों क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए इसको ध्यान से याद रख लेना है ना। मुगल काल की फारसी और गुप्त संस्कृत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉकी की एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ग्यारह खिलाड़ी होता है, ठीक है। अब ग्यारह खिलाड़ी किसमें किसमें होता है? क्रिकेट में भी ग्यारह, फुटबॉल में भी ग्यारह और हॉकी में भी ग्यारह खिलाड़ी होता है, ठीक है। रग्बी फुटबॉल में कितना होता है? तो पंद्रह खिलाड़ी होता है, ठीक है। और खो खो और बेसबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? नौ खिलाड़ी होते हैं दोनों में, ठीक है। खो खो में अगर पूछे कि खो खो में कितने खिलाड़ी होता है तो नौ खिलाड़ी होता है और बेसबॉल में नौ खिलाड़ी होता है। इसे याद कैसे रखना है? तो इसे याद रखना है कि बेसन नहीं खाएंगे, बेसन ना खाएंगे, यानी कि बेसन से हो गया बेसबॉल और नौ से नौ खिलाड़ी और खाएंगे यानी खो खो खेल, यानी कि बेसबॉल और खो खो में नौ खिलाड़ी होता है। कबड्डी और वाटर पोलो में सात खिलाड़ी होता है, ठीक है। कबड्डी और वाटर पोलो में सात खिलाड़ी होता है और वॉलीबॉल में छः खिलाड़ी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the little book of joy नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये डेसमंड टुट्टू और दलाई लामा, ये दोनों हैं ना। The little book of joy नामक पुस्तक के लेखक है डेसमंड टुट्टू और दलाई लामा। इसका आंसर हो जाता है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है नई दिल्ली में है, ठीक है। इसे याद कैसे रखना है? देखिए बहुत सारे अनुसंधान संस्थान है जिससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको याद रखना है। जैसे कृषि जो है ना, कृषि अनुसंधान संस्थान है दिल्ली में, ठीक है। और गन्ना अनुसंधान संस्थान है कोयम्बटूर में, ठीक है, कोयम्बटूर में। और तंबाकू अनुसंधान संस्थान है राजमुंदरी में, ठीक है। तो इसे एक लाइन याद रखना है, कृद कौआ, कौआ मतलब साइलेंट रखना है, कृद कौआ गंटूर तारा। देखिए कृद से हो गया कृषि दिल्ली में, गंटूर यानी गन्ना जो अनुसंधान संस्थान है वो कोयम्बटूर में है, गंटूर से हो गया कोयम्बटूर, और तारा यानी कि तंबाकू है राजमुंदरी में। कृत कौआ गंटूर तारा, चिक चमचे आसी लारा। तो ये दो लाइन एक जो हो जाएगा, चिक यानी कि चीनी अनुसंधान जो है ये कानपुर में है। चिक चमचे चमड़े चमड़ा अनुसंधान संस्थान कहाँ है? चेन्नई में। चिक चमचे आसी लारा, आसी मतलब आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ है? शिमला में। लारा यानी कि लोहा अनुसंधान संस्थान कहाँ है? रांची में। तो दो लाइनें या, याद कर लेना है, कृद कौआ गंटूर तारा, चिक चमचे आसी लारा। इसमें कितने देखिए सात जो अनुसंधान संस्थान है याद हो गया। देखिए कृद कौआ, कृद कौआ गंटूर तारा यानी कि कृषि दिल्ली में, गंटूर यानी गन्ना कोयम्बटूर में है, और तारा यानी तंबाकू अनुसंधान संस्थान राजमुंद्री में है, चिक चमचे यानी चीनी कानपुर में, चमचे यानी कि चम जो चमड़ा अनुसंधान संस्थान कहाँ है? चेन्नई में, आसी लारा यानी कि आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ है? शिमला में, और लारा यानी कि लौह अनुसंधान संस्थान रांची में। तो ये याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात में आयोजित 36वां राष्ट्रीय खेल 2022 में शुभंकर था, तो इसका करेक्ट आंसर है ये है साबज था। इसका शुभंकर का नाम था साबज। साबज का मतलब क्या हुआ? एशियाई शेर है, ठीक है। अब करंट अफेयर में एक क्वेश्चन याद रखना आपको कि सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल 2023 कहाँ होगा, तो वो होगा गोवा में। कुछ इंपॉर्टेंट खेल है जिससे एग्जाम है ना मालूम पूछा जाता है, जो पहले खेल कहाँ हुआ था और आगे कहाँ होगा। जिससे राष्ट्रमंडल खेल 2022 कहाँ हुआ था, तो इंग्लैंड के बर्मिंघम में हुआ था। 2026 में कहाँ होगा राष्ट्रमंडल खेल, तो ये ऑस्ट्रेलिया में होना प्रस्तावित है, ठीक है। और फीफा वर्ल्ड कप 2022 कहाँ हुआ था? कतर में। 2026 कहाँ होगा, तो अमेरिका, मेक्सिको और कनाडा, ये तीनों देश में होगा फीफा वर्ल्ड कप 2026। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांसद के चुनाव के लिए मतदाता की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो न्यूनतम आयु क्या है मतदान के लिए? 18 वर्ष होना चाहिए, ठीक है। और मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किस संविधान संशोधन के तहत किया गया था? तो इकसठवां संविधान संशोधन के तहत उन्नीस सौ नवासी में किया गया था, ठीक है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। और राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? 25 जनवरी को मनाया जाता है। अच्छा, लोकसभा सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितना होना चाहिए? 25 वर्ष। और राज्यसभा सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु 30 वर्ष होना चाहिए। और एक चीज़ याद ध्यान रखना है जो एग्जाम में पूछा जाता है कि राष्ट्रपति पद के लिए न्यूनतम आयु कितना होना चाहिए, तो 35 वर्ष है। तो याद रखना है आपको, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल, ये तीनों के लिए है ना, ये न्यूनतम आयु होना चाहिए 35 वर्ष होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है 43, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है ये लॉर्ड कैनिंग था। देखिए लॉर्ड कैनिंग का कार्यकाल था अठारह सौ छप्पन से बासठ और अठारह सौ सत्तावन में ये क्रांति हुआ था, तो ये लॉर्ड कैनिंग था। लॉर्ड डलहौजी का काल कब तक था? तो ये अड़तालीस सौ छप्पन था, अठारह सौ अड़तालीस से छप्पन। और देखिए लॉर्ड मेयो का कार्यकाल कितना था? अठारह सौ उनहत्तर से बहत्तर। और लॉर्ड रिपन का कार्यकाल कितना था? तो ये था 1880 से चौरासी। अब देखिए ये चारों जो है ना ऑप्शन में है, जो चारों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चारों से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे लॉर्ड डलहौजी के समय क्या इंपॉर्टेंट हुआ था, तो भारत में पहली बार रेल जो चला था अठारह सौ तिरपन में लॉर्ड डलहौजी के समय चला था, ठीक है। लॉर्ड कैनिंग के समय क्या हुआ था, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुआ था। लॉर्ड मेयो के समय क्या हुआ था, भारत में पहली बार है ना जनगणना लॉर्ड मेयो के समय हुआ था अठारह सौ बहत्तर में। और अगर पूछे कि भारत में पहली बार नियमित जनगणना किसके समय शुरू हुआ, तो अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के समय हुआ था, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ये शाक्य वंश से संबंधित थे बुद्ध, ठीक है। अब महात्मा बुद्ध यानी कि गौतम बुद्ध से कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, तो सबको एक साथ यहाँ रिवीजन करेंगे। जैसे गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? ये लुम्बिनी में हुआ था। कब हुआ था? पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। अब देखिए गौतम बुद्ध का जन्म जो है ना पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ, और महावीर का जन्म कब हुआ? तो पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व में हुआ। तो ये दोनों में कभी कन्फ्यूजन हो जाते हैं, ठीक है, इसलिए यहाँ साथ में याद रखेंगे, ठीक है। तो देखिए गौतम बुद्ध और महावीर ये दोनों में कभी 540 और पाँच में एक्सचेंज हो जाता है, इसलिए इसको रिलेट कर लेंगे। देखिए गौतम तिरसठ, गौतम में तो आ रहा है ना, तो तिरसठ, गौतम तिरसठ यानी गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था और महावीर स्वामी का जन्म पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व में हुआ, ठीक है। अच्छा, गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? तो सिद्धार्थ था। ये बुद्ध भगवान को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुआ था? तो बोध गया में पीपल वृक्ष के नीचे हुआ था। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो सारनाथ में दिया था। गौतम बुद्ध ने अपना सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिया? तो श्रावस्ती में दिया। इसे रिलेट करके कर लेना है, जैसे सर्वाधिक श्रावस्ती, सर्वाधिक श्रावस्ती। और गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो ये कुशीनगर में हुआ था। और एक चीज़ ध्यान रखना यहाँ कि जैसे कि गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था सारनाथ में और सर्वाधिक श्रावस्ती में, और मृत्यु हुआ कुशीनगर में, यानी कि ये तीनों सारनाथ, श्रावस्ती और कुशीनगर किस राज्य में? ये तीनों उत्तर प्रदेश में, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में the poverty of political economy नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये मेघनाथ देसाई द्वारा लिखा गया है, ठीक है। अब कुछ पुस्तक है जो कि यहाँ पर याद रख लेंगे, जैसे कि क्रॉस कोर्ट, ये इसके लेखक कौन है? तो जयदीप मुखर्जी है। क्रॉस कोर्ट के लेखक हैं जयदीप मुखर्जी। और एक क्वेश्चन है कि colours of devotion, colours of devotion के लेखक कौन है? अनीता भरत शाह है, ठीक है। और एक पुस्तक और याद रखना आपको, रिफॉर्म नेशन के लेखक कौन है? तो गौतम चिकरमाने है। किसका? रिफॉर्म नेशन के लेखक है गौतम चिकरमाने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो ने मछुआरों की सुरक्षा के लिए केरल के नींदकारा से कौन सा विकसित उपकरण को लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये नभमित्र उपकरण को लॉन्च किया गया है, ये ध्यान रखना है। अब इसरो से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे इसरो का फुल फॉर्म क्या हो गया? Indian space research organisation. ISRO की स्थापना कब हुआ? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। इसरो का मुख्यालय कहाँ है? बंगलुरु में है। इसरो का वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो एस सोमनाथ है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश है जहां लगातार दो महिला मुख्यमंत्री बनी थी? तो ये दिल्ली में बना था, लगातार दो महिला मुख्यमंत्री बने थे। कौन कौन? जैसे दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी थी सुषमा स्वराज, उसके बाद दूसरी बनी थी शीला दीक्षित, ये ध्यान रखना। अच्छा, बिहार की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन बने थे? तो वो राबड़ी देवी, ये ध्यान रखना। अच्छा, किसी भी राज्य की पहला मुख्यमंत्री कौन थी? तो वो थी सुचेता कृपलानी, यूपी के बनी थी। और पहला राज्यपाल कौन बनी थी? तो वो सरोजिनी नायडू, वो भी यूपी की बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरो मुद्रा को स्वीकार करने वाला नवीनतम देश है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये क्रोएशिया है, जो कि नवीनतम देश है यूरो मुद्रा को स्वीकार करने वाला। अच्छा, यूरो यूरोपीय संघ के मानो 20 देशों की आधिकारिक मुद्रा है, तो जो 20वां देश है वो क्रोएशिया बना था, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और यहाँ ऑप्शन में है ब्रिटेन, ठीक है, ब्रिटेन की मुद्रा का नाम क्या है? तो ब्रिटेन की मुद्रा का नाम है पाउंड स्टर्लिंग। और स्लोवेनिया की मुद्रा क्या है? स्लोवेनिया की मुद्रा का नाम है यूरो। और होंडुरास की मुद्रा है लेम्पीरा, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉर्स अक्षांश भूमध्य रेखा के उत्तर और दक्षिण में लगभग डैश पर स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर है यह है 30 से 35 डिग्री अक्षांश में स्थित है, ठीक है, 30 से 35 डिग्री अक्षांश है ना, उच्च वायुदाब क्षेत्र होता है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और एशियन डेवलपमेंट बैंक ने मिलकर भारत के किस शहर में एक जलवायु परिवर्तन और स्वास्थ्य केंद्र की स्थापना करेंगे? तो इसका करेक्ट आंसर है ये दिल्ली में किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 51, पास आती हुई रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति या तीक्ष्णता तीक्ष्णता बढ़ती जाती है, ऐसा निम्न में से किस परिघटना के कारण होता है? तो ये होता है, ये डॉपलर प्रभाव के कारण होता है, ठीक है। डॉपलर प्रभाव है ना, ध्वनि एवं प्रकाश दोनों से संबंधित है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े चिपक जाते हैं, ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा होता है क्योंकि दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक घट जाता है। तो क्या होता है, बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर वो टुकड़े चिपक जाते हैं, ये ध्यान रखना है। और एक क्वेश्चन मालूम बर्फ से ही पूछा जाता है कि बाल्टी में भरी हुई पानी की बाल्टी में बर्फ़ का टुकड़ा रखा हुआ है, तो बर्फ़ के पिघलने पर क्या होगा, पानी का आयतन क्या होगा, बढ़ जाएगा घट जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है पानी का आयतन वो अपरिवर्तित रहेगा, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अच्छा, ये जल की बात हो रही है, जल का हिमांक जो कितना है तो जीरो डिग्री सेल्सियस है। जल का क्वथनांक कितना है, ये सौ डिग्री सेल्सियस है। एक क्वेश्चन आता है कि जल का घनत्व अधिकतम होता है कितना पे, तो चार डिग्री सेल्सियस पर होता है। घनत्व अधिकतम होता है और आयतन न्यूनतम होता है चार डिग्री सेल्सियस पर ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब मैग्नीशियम ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलता है तो ज्वाला का रंग कैसा होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये सफ़ेद होता है, ठीक है। और ये मैग्नीशियम से एक क्वेश्चन आता है कि जो क्लोरोफिल में कौन सा धातु पाया जाता है, कौन सा तत्व पाया जाता है, तो मैग्नीशियम ही पाया जाता है, ठीक है। ऑक्सीजन से एक क्वेश्चन आता है, ऑक्सीजन की खोज किसने किया? तो प्रिस्टले ने किया। और हंसाने वाली गैस, गैस जो है N two O nitrous oxide है, इसका खोज भी प्रिस्टले ही नहीं किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार आ, कब अधिक मालूम पड़ता है? तो इसका करेक्ट आंसर है जब लिफ्ट है ना त्वरित गति से ऊपर जाती है। जब लिफ्ट में जब ऊपर चलिएगा ना तो भार अधिक महसूस होगा, ठीक है। और जब लिफ्ट में नीचे आएंगे तो भार क्या होगा, कम महसूस होगा, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन से भरा रबड़ का गुब्बारा वायु में ऊपर जाकर फट जाता है क्योंकि वायुदाब घट जाता है। ऊपर पृथ्वी से जब ऊपर जाएंगे ना तो वायुदाब क्या होता है, घटता है। देखिए पृथ्वी से ऊपर जाते हैं तो वायुमंडलीय दाब घटने लगता है, जिससे हाइड्रोजन से भरा रबड़ का गुब्बारा वायुदाब घटने तथा आयतन बढ़ने से फट जाता है, ठीक है। ये ध्यान रखना है। कई बार है ना उदाहरण से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है ना। जैसे पृथ्वी से ऊपर जाने पर वायुमंडलीय दाब कम होने के कारण ही ना पर्वत पर खाना का जल्दी नहीं पकना होता है। और डायरेक्ट क्वेश्चन जैसे पूछ लिया जाता है कि हवाई जहाज़ में बैठे व्यक्ति के पेन की स्याही निकल जाता है जो, वो किसके कारण होता है? तो वो होता है वायुमंडलीय दाब कम होने के कारण होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अब ये हाइड्रोजन है ना, हाइड्रोजन से कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे सबसे हल्की गैस कौन सा है, तो वो है हाइड्रोजन। हा, किस गैस को भविष्य का ईंधन कहा जाता है, तो हाइड्रोजन को कहा जाता है। हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक होते हैं, तो तीन समस्थानिक होते हैं। हाइड्रोजन की खोज किसने किया, हेनरी कैवेंडिश ने किया था। अच्छा, ब्रह्मांड में सबसे अधिक प्रचुर मात्रा में कौन सा तत्व है, जैसे कि सूर्य के, सूर्य में और तारों में सबसे अधिक कौन सा तत्व है, तो वो हाइड्रोजन ही है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब प्रकाश के लाल, हरे वो नीले रंगों को समान अनुपात में मिलाया जाता है तो परिणामी रंग जो है वो कौन सा हो जाएगा, वो सफ़ेद हो जाएगा। समान अनुपात में जब मिलाएंगे तो सफ़ेद हो जाएगा। अच्छा, ये लाल, हरा, नीला से कुछ याद आ रहा है? क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है ना कि इनमें से कौन प्राथमिक रंग है, तो प्राथमिक रंग में आता है यही है ना, नीला, हरा और लाल। इसे याद रखना, निहाल, निहाल यानी कि नीरा, नीला, हरा और लाल ना, कहता है कि बालक ने निहाल कर दिया, यानी कि ये प्राथमिक रंग हो गया, नीला, हरा और लाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश की गति क्या होता है, तो ये घटती है। माध्यम के तापमान में वृद्धि होता है तो प्रकाश की गति घटती है, ठीक है।
तापमान में नहीं नहीं ये गलत हो गया, ठीक है। जैसे कि यह तापमान पर है ना, जो तापमान पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, मतलब माध्यम के प्रकाश के गति पर है ना तापमान का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, ये वो क्या वैसी ही रहेगी। ध्वनि पर प्रभाव पड़ता है, मानो ध्वनि पर है ना तापमान बढ़ने से ध्वनि की जो गति है वो बढ़ जाती है, लेकिन प्रकाश की चाल पर है ना कोई प्रभाव तापमान का नहीं पड़ता है, ये ध्यान रखना है। इसका आंसर हो जाता है सी, ठीक है। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रकाश की चाल को सर्वप्रथम किसने मापा, तो वो रोमर ने मापा था, ये ध्यान रखना है। निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है, तीन गुना दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रडार का उपयोग निम्न में से किसके लिए किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है जहाज़ों, वायुयानों आदि को ढूंढने वो मार्ग निर्देश के लिए रडार का प्रयोग किया जाता है। इसी तरह एक है सोनार। सोनार का प्रयोग कहाँ किया जाता है? क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे समुद्र के अंदर छिपी वस्तुओं को खोजने एवं समुद्री जहाज़ों आदि का दिशा निर्देशन में किसका प्रयोग किया जाता है? तो सोनार का प्रयोग किया जाता है, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पोषण की उस प्रणाली में जिसमें जीव किसी मृत एवं विघटित जैविक पदार्थों से पोषक तत्व प्राप्त करते हैं तो उसे डैश पोषण प्रणाली कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ये मृत जीवी पोषण प्रणाली कहा जाता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और देखिए यहाँ पर क्या है ना, खाद्य श्रृंखला जैसे पोषण है ना, ये क्वेश्चन इस टाइप का पूछा जाता है कि एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में ऊर्जा का कितना स्थानांतरण होता है, तो ऊर्जा का दस प्रतिशत स्थानांतरण होता है। ऊर्जा का दस प्रतिशत जो नियम है किसने दिया, तो लिंडमैन ने दिया, ये याद रखना है, ठीक है। अच्छा, रसायन विज्ञान के जनक कौन है, तो लेवोजियर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित द्रवों में कौन सा उष्मा का सबसे अच्छा चालक होता है? तो उष्मा का बहुत अच्छा चालक कौन सा है, तो ये है पारा। पारा से और क्या क्वेश्चन पूछा जाता है कि द्रव अवस्था में कमरे के तापमान में द्रव अवस्था में पाए जाने वाला धातु कौन सा है, तो वो है पारा, ठीक है। और द्रव अवस्था में पाए जाने वाला अधातु कौन सा है, तो वो है ब्रोमीन, ठीक है। ये इसे याद रहे और कंफ्यूजन कभी ना हो तो इसे याद कैसे रखना है, देखिए धातु एक ही है पारा, और अधातु भी है द्रव अवस्था में पाए जाने वाला एक ही है, वो है ब्रोमीन। तो इसमें कंफ्यूजन ना हो तो इसे याद रखना, धातु जो है ना ये देखिए छोटा है, ये शब्द में भी छोटा है, धातु है ये पारा, और ये बड़ा है तो ये भी बड़ा है ना, अधातु यानी कि ब्रोमीन, बड़ा वाला शब्द ब्रोमीन, ठीक है, ये ध्यान रखना। पारा से एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि मीना माता रोग है ना किसके कारण होता है, तो वो पारा के कारण होता है, ठीक है। अब इसी तरह कंफ्यूजन होता है, एक है इटाई इटाई रोग, तो ये होता है कैडमियम के कारण, itai itai cadmium, itai itai cadmium के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीला थोथा का रासायनिक नाम क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर है नीला थोथा का रासायनिक नाम हो जाएगा कॉपर सल्फेट। नीला थोथा का रासायनिक नाम क्या है, कॉपर सल्फेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी टू, पानी का अधिकतम घनत्व किस तापमान पर होता है? तो चार डिग्री सेल्सियस पर इसका तापमान, ये घनत्व जो अधिकतम होता है और आयतन न्यूनतम होता है, ये ध्यान रखना है। जीरो डिग्री सेल्सियस पर क्या होता है? पानी जम जाता है। हिमांक पूछेगा पानी का तो जीरो डिग्री, अब पानी का क्वथनांक है सौ डिग्री सेल्सियस, तो ऐसे ही आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिक की द्रव्यमान संख्या है, तो नाभिक का जो द्रव्यमान संख्या है वो क्या है? नाभिक में न्यूक्लियानों की संख्या है, ठीक है। अब यहाँ से एक क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है कि आपको याद रखना है, जैसे कि न्यूट्रॉन की संख्या और प्रोटॉन की संख्या दे देगा, द्रव्यमान की संख्या पूछ देगा, कभी न्यूट्रॉन और द्रव्यमान की संख्या दे देगा, प्रोटॉन की संख्या पूछ देगा। तो आपको ध्यान रखना है न्यूट्रॉनों की संख्या और प्लस प्रोटॉन की संख्या बराबर होता है द्रव्यमान संख्या, ठीक है। न्यूट्रॉनों की संख्या प्लस प्रोटॉन की संख्या होता है द्रव्यमान संख्या, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अच्छा, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया? तो जे जे थॉम्सन ने किया। प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन ने किया और न्यूट्रॉन की खोज चेडविक ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वे आयन जिनमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है वो क्या कहलाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये कहलाता है सम इलेक्ट्रॉनिक कहलाता है, ठीक है। देखिए इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान हो तो सम इलेक्ट्रॉनिक कहलाता है। अगर ये द्रव्यमान समान हो ना, भार समान हो तो वो समभारिक कहलाता है, न्यूट्रॉन समान हो तो सम न्यूट्रॉनिक कहलाता है, ऐसे याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायु में किस गैस की मात्रा सर्वाधिक है? तो वायुमंडल में सबसे ज़्यादा कौन सी गैस है? नाइट्रोजन है, उसके बाद ऑक्सीजन है, ये ध्यान रखना है। अच्छा, सबसे ज़्यादा देखिए वायुमंडल में नाइट्रोजन है, इस टाइप के तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट पूछा जाता है। जैसे एक हो गया वायुमंडल में सबसे ज़्यादा गैस कौन सा है? तो नाइट्रोजन है। मानव शरीर में सबसे ज़्यादा कौन सा तत्व पाया जाता है? तो वो है ऑक्सीजन। भूपर्पटी में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो वो भी है ऑक्सीजन। तो यहाँ ध्यान रखना है कि भूपर्पटी और मानव शरीर ये दोनों में सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन पाया जाता है और वायुमंडल में सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन पाया जाता है। कितना होता है नाइट्रोजन? अठहत्तर प्रतिशत होता है वायुमंडल में, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नांकित में से कौन सा कठोरतम धातु है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये है प्लेटिनम, ये सब कठोरतम धातु है ऑप्शन के अनुसार। अगर पूछ डायरेक्ट पूछ लिया जाए कि सबसे कठोर धातु कौन सा है तो वो है टंगस्टन, ये ध्यान रखना है। सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है तो वो है हीरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर है कशेरुक रज्जु में है। कशेरुक रज्जु को ही मेरु रज्जु भी बोला जाता है या तो स्पाइनल कॉर्ड कहा जाता है, ठीक है, कशेरुक को। और एक क्वेश्चन आता है ना कि जैसे भूख, प्यास, ताप नियंत्रण, प्यार, गुस्सा, घृणा और खुशी का ये अनुभव कौन कराता है? तो हाइपोथैलेमस कराता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक मानव निर्मित गेहूं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये ट्रिटिकेल है जो है, ये मानव निर्मित गेहूं है। एक क्वेश्चन आता है कि गेहूं का रासायनिक नाम क्या है, तो वैज्ञानिक नाम क्या है, तो वो है ट्रिटिकम एस्टिवम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूना सी ए ओ एच टू हवा में किसके साथ धीरे धीरे प्रतिक्रिया करता है ताकि दीवारों पर कैल्शियम कार्बोनेट की पतली परत बन सके? तो इसका करेक्ट आंसर है ये कार्बन डाइऑक्साइड से जो है प्रतिक्रिया करता है। ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि शुष्क बर्फ किसे कहा जाता है, तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फूल गोभी यानी कि कॉलीफ्लावर को खाने का जो खाने योग्य भाग कौन सा होता है? खाने योग्य भाग होता है इसका पुष्पक्रम खाया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन इस टाइप का पूछा जाता है तो आपको ध्यान रखना है। जैसे गेहूं और मक्का का खाने योग्य भाग है वो भ्रूण पोष है, आम का खाने योग्य भाग है मध्य फल भित्ति, और सेब और नाशपाती का खाने योग्य भाग है पुष्पासन, और केला का है मध्य एवं अंतः भित्ति, और मूंगफली का खाने का भाग होता है बीज तंत्र और बीज तंत्र और भ्रूण, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पोलियो ड्रॉप यानी कि ओरल जो वैक्सीन है पोलियो का, इसके खोजकर्ता कौन है? तो यह है अल्बर्ट साबिन। ठीक है, अगर सिंपल में पूछ जाए कि पोलियो की खोजकर्ता कौन है तो वो है जॉन सोल्क, ये याद रखना है। अच्छा, यहाँ टीका की बात हो रही है ना, तो टीके का सबसे पहले खोज किसने किया था? तो वो क्या था, एडवर्ड जेनर ने किया था। और किस टीके का खोज किया था? तो चेचक के टीके का खोज किया था एडवर्ड जेनर ने। ठीक है, अच्छा, टीबी बैक्टीरिया का खोज किसने किया? तो रॉबर्ट कोच ने किया था। टीबी बैक्टीरिया का खोज रॉबर्ट कोच ने किया था। अब पेनिसिलिन का खोज किसने किया था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था। पेनिसिलिन से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि पहला जो है एंटीबायोटिक दवा कौन सा है, तो वो पेनिसिलिन ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विषाणु में क्या होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन, प्रोटीन जो होता है वो विषाणु में होता है। अच्छा, विषाणु की खोज किसने किया? तो इवानोवास्की ने किया। जीवाणु की खोज किसने किया? लुवेन हॉक ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? तो ये पैर में पाया जाता है टीबिया, और एक और हड्डी है फिबुला, ये पैर में पाया जाता है। मानव कंकाल में कुल कितने हड्डी होती है? तो 206 होता है। अगर नवजात शिशु में पूछे जन्म के समय कितना होता है तो 300 हड्डी होता है। ठीक है, और सबसे बड़ी हड्डी कौन सा है? मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी है फीमर, जो कि जांघ में पाया जाता है। और मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सा है? तो स्टेपीज हड्डी है जो कि कान में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डैश के लिए रासायनिक सूत्र H two S O four है, यानी कि किसके लिए जो रासायनिक सूत्र है सल्फ्यूरिक अम्ल है, तो वो है ऑयल ऑफ विट्रियोल।
ठीक है, ऑयल ऑफ विट्रियोल के लिए रासायनिक सूत्र है H two S O four. एक क्वेश्चन आपको याद रखना है कि रसायनों का सम्राट किसे कहा जाता है, तो सल्फ्यूरिक अम्ल को ही रसायनों का सम्राट कहा जाता है, एच टू एस ओ फोर को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलू किस कुल से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये आलू है ना सोलेनेसी कुल से संबंधित है। अब सोलेनेसी कुल से कौन कौन सा संबंधित है सबको याद रखना है। जैसे कभी पूछ दिया जाए कि बैगन किस कुल से संबंधित है, तो सोलेनेसी कुल से ही संबंधित है। तो आपको याद रखना है आलू, बैगन, मक्का, धतूरा, बैला और कोना, टमाटर, ये सब क्या है सोलेनेसी कुल से संबंधित है। और तरबूज, खरबूज, लौकी, जीरा, ककड़ी, पटल और करेला, ये सब क्या है कुकुरबिटेसी कुल के हैं। कुकुरबिटेसी कुल के कौन कौन सा है? तरबूज, खरबूज, लौकी, जीरा, ककड़ी और पटल, करेला, ये सब कुकुरबिटेसी कुल के हैं ये सब। ठीक है, और एक क्वेश्चन आता है कि आलू है क्या, तो आलू एक तना है। ठीक है, ये ध्यान रखना है, आलू, हल्दी, अदरक, ये सब क्या तना है। और प्याज क्या एक प्रकार का वल्ब है, तो ये याद रखना है। ठीक है, तो दोस्तों इस तरह से सेट नंबर 18 का जीके और science का पूरा क्वेश्चन होता है समाप्त। और पिछले वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि राष्ट्रीय राजमार्ग योजना कब शुरू हुआ, तो ये हुआ था उन्नीस सौ पंचानवे में। अच्छा, भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब हुआ था, तो वो भी उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था। और आज का क्वेश्चन है कि पीली क्रांति का संबंध किससे है, इसका आंसर आप कमेंट में दीजिएगा। और एक चीज़ हमेशा याद रखना है कि आपकी मुस्कान एक अनमोल खजाना है, इसे छोटी-छोटी बातों में खोने ना दें। पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद दोस्तों।